प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का। हम लोग पढ़ रहे हैं इलेवेंथ क्लास की फिजिक्स का first unit, unit and measurement. और आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल हम करने जा रहे हैं, सिग्निफिकेंट फिगर। प्यारे बच्चों, सिग्निफिकेंट फिगर प्लस वन में तो इन पर क्वेश्चन आता ही है, लेकिन नीट और आईआईटी पर भी के जो एग्जाम्स होते हैं उनमें भी कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है और आसान होने की वजह से काफ़ी बच्चे इस पर ध्यान नहीं देते और उस आंसर को गलत कर जाते हैं। देखिए, मैं एक बात से शुरुआत करते हैं। आज हम ये तो जानेंगे कि सिग्निफिकेंट फिगर क्या होते हैं और कुछ नियम, अगर आप इसको पूरा देख लिया तो आपके कॉन्सेप्ट बहुत ही क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे, बहुत ही अच्छी तरीके से आप इनके क्वेश्चंस को कर पाएंगे। मैं एक बात बताना चाहता हूँ, जैसे मान लो हमारे पास ये क्वेश्चन है 1.36 और दूसरा है 2.5। इसका आंसर देखिए क्या होगा, ये आपको बताना होगा। 0.9, बी 3.86, सी 3.860, डी के अंदर हम लिखेंगे कोई भी इस तरह से 3.90 वगैरह। तो आप बता सकते हैं इसमें करेक्ट आंसर क्या है। मुझे पता है ज़्यादातर बच्चे इसी को सही समझेंगे, लेकिन ये आंसर आपका गलत होगा। क्यों होगा वो तभी पता चलेगा जब आप सिग्निफिकेंट फिगर्स के बारे में जान जाएंगे। मैं कह रहा हूँ कि इसका जो आंसर होगा वो ये होगा। क्यों होगा उसकी शुरुआत हम कर लेते हैं, जान लेते हैं कि ये सिग्निफिकेंट फिगर क्या होते हैं और क्या है इनके नियम। सिंपल से हैं, लेकिन बस आपको समझना है। चलिए शुरुआत करते हैं। Number of digits up to which one could express any number measured. Measured है या कैलकुलेशन की है, मतलब कितने डिजिट्स तक हम सर्टेन हैं। देखिए, मैं एक और बात बताता हूँ। मान लो हमने एक फिगर मेजरमेंट्स की 27.3, ये तो हम ये तो कह सकते हैं कि ये 27 जो है ये सर्टेन है, भाई हमें विश्वास है ये तो सही है, बिल्कुल सही है। लेकिन ये जो 3 दिखाई दे रहा है ना, यहाँ गड़बड़ी हो सकती है, ये अनसर्टेन है, इनके बारे में हम बहुत कुछ नहीं बता सकते कि बिल्कुल सही भी हो सकता है, क्योंकि ये थ्री पॉइंट टू भी हो सकता है, ये थ्री पॉइंट थ्री फोर फाइव या फिर टू पॉइंट, ये भी तो हो सकता है ना, two one seven point two eight two nine, ये लास्ट डिजिट हो सकता है। तो इसमें सर्टेन और अनसर्टेन, सर्टेन तो सारे लेंगे लेकिन अनसर्टेन भी एक डिजिट हम काउंट करते हैं सिग्निफिकेंट फिगर में। अब हमें ये तो पता चल गया भी जब कोई भी मेजर्ड वैल्यू होती है उसे हम कितने सिग्निफिकेंट फिगर्स तक एक्सप्रेस करेंगे, लिखेंगे, क्या है इनके नियम। बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, एक एक करके देखिए, पाँच सात नियम है, सिंपल सी बात है। हम डेली लाइफ में जब भी कोई कैलकुलेशंस करते हैं, मेजरमेंट्स करते हैं तो उनका यूज़ तो करते हैं, लेकिन सही तरीके से नहीं कर पाते, अप्रोक्सीमेटली कर देते हैं। रूल्स प्यारे बच्चों, एक एक करके हम सभी रूल्स को लिखेंगे, कोई मुश्किल नहीं है। पहली बात तो ये समझ लीजिए कि जितने भी नॉन जीरो डिजिट्स आएंगे वो सारे सिग्निफिकेंट फिगर में काउंट होंगे। नॉन जीरो का मतलब जीरो को छोड़ के सारे, यानी all non zero digits are significant figure. ठीक है, ऐसा लिख देता हूं मैं सिंपल। पहला, जैसे मैं कुछ एग्जांपल भी लेते चले जाते हैं, जैसे फाइव सिक्स सेवन एट, बताइए कितने सिग्निफिकेंट फिगर हैं इसमें? एक क्वेश्चन है, साथ साथ आप बताइए। इसमें हो गए वन टू थ्री, सारी तो नॉन जीरो हैं, तो सिग्निफिकेंट फिगर हो गया फोर। ठीक है, चलिए ये रूल आपको समझ में आ गया। दूसरी बात, अगर नॉन जीरो डिजिट्स के बीच में कोई जीरो भी आ जाए तो उसे भी हम सिग्निफिकेंट फिगर में ही काउंट करते हैं। समझ गए ना? यानी कि सारे के सारे होशियार बच्चे पास होंगे, लेकिन अगर उन होशियार बच्चों के बीच में कोई कम पढ़ने वाला बच्चा भी आ जाए तो वो भी पास हो जाता है। तरीका कुछ भी हो, चलिए लिख लेते हैं, ये तो समझने की बात है। अब हम ले रहे हैं द जीरोज, जो जीरो होते हैं between non zero digits are also significant figure. अब समझिए, देखिए सपोज कीजिए यहां पर होता फाइव सिक्स जीरो सेवन एट, इसमें कितने सिग्निफिकेंट फिगर हैं? ये तो नॉन जीरो हैं ही, ये तो सिग्निफिकेंट फिगर होंगे ही होंगे ना, लेकिन ये जीरो भी सिग्निफिकेंट फिगर में ही काउंट होगा। तो कितने सिग्निफिकेंट फिगर हो? वन टू थ्री फोर फाइव। ये देखिए हो गया ना, ये दोनों रूल हमें अच्छी तरीके से समझ में आ गए। अब हम रूल नंबर थ्री की बात कर लेते हैं। जैसे कोई डेसिमल नंबर है और वो एक से कम है, तो जो जीरोज होंगे, अब देखना मैं लिख देता हूं, जैसे सपोज कीजिए ये है zero point zero five six seven eight, ये है मान लो कोई नंबर, यहां डेसिमल नंबर है। अब ये एक से कम ही है, क्योंकि अगर एक से ज़्यादा इधर होता वन पॉइंट जीरो तो फिर तो ये zero zero non zero digits के बीच में आ जाता, फिर तो ये, ये जो जीरो है ये सिग्निफिकेंट फिगर में काउंट हो लेता। लेकिन यहाँ पर इस डेसिमल नंबर यानी कि the number with decimal point, these zero पहले और बाद में ये दोनों ही जीरो सिग्निफिकेंट फिगर में काउंट नहीं होते। यानी कि इन ए नंबर, हम एक नंबर की बात करते हैं विद डेसिमल पॉइंट, इसी की मैं बात कर रहा हूं, ये रूल है नंबर थ्री, विद डेसिमल पॉइंट। ये देखिए डेसिमल पॉइंट के साथ कोई नंबर है, the zeros in left and right side are not significant figures, which is, एक और शर्त है, which is less than one, less than one होना चाहिए। क्यों, इसके बारे में मैं और बताऊंगा। The zeros before and after are not significant figure. समझ गए बेटे, ये जीरो जो है ये सिग्निफिकेंट फिगर में काउंट नहीं होंगे। तो फिर बताइए इसका सिग्निफिकेंट फिगर क्या होगा? आप कहेंगे सर जब ये काउंट होते ही नहीं तो फिर ये इसका सिग्निफिकेंट मात्र इन ए नंबर। प्यारे बच्चों हम बात करते हैं डेसिमल पॉइंट है उसमें, ये देखिए in a number with decimal point, point जैसे मान लो मैं इसकी बात करूं टू पॉइंट सेवन जीरो जीरो, ये जो टर्मिनल पॉइंट जीरोज होंगे ना ये सिग्निफिकेंट फिगर में काउंट होंगे। जैसे यहाँ डेसिमल है लेकिन ये सिग्निफिकेंट फिगर में काउंट होंगे जो बाद में आते हैं किसी नंबर, लेकिन यहाँ डेसिमल होना चाहिए, वो डेसिमल नंबर होना चाहिए, डेसिमल पॉइंट वहाँ जरूर होना चाहिए। यानी कि in a number with decimal point the terminal zeros are significant figure हो गए ना, ये सिग्निफिकेंट फिगर में काउंट होंगे। तो बताइए इसमें कितने सिग्निफिकेंट फिगर हैं? इसमें फोर हैं, सिग्निफिकेंट फिगर हो गए यहाँ पर फोर, ठीक है। लेकिन मान लो यहाँ डेसिमल पॉइंट नहीं होता, जैसे ये होते इसी तरीके से होता ही है, यहाँ डेसिमल पॉइंट है ही नहीं, तो फिर सिग्निफिकेंट ये जो जीरो होंगे ना ये काउंट नहीं होंगे। यानी कि नेक्स्ट रूल हमारा यही है कि a number without decimal point the terminal zeros can are not significant. यानी in a number without decimal point point the terminal terminal zeros are not significant figure, ये Significant Figure में काउंट नहीं होते। अच्छा एक और प्यारे बच्चों, अगर पावर्स ऑफ टेन में आती हैं तो उन्हें भी हम Significant Figure में काउंट नहीं करते हैं। The power of ten are not significant figure. कैसे? जैसे मान लो ट्वेंटी सेवन मल्टीप्लाई बाई टेन की पावर सिक्स, अब यहाँ तो छः जीरो लग रहे हैं, तो ये Significant Figure में काउंट नहीं होते हैं। तो प्यारे बच्चों ये है सीधी सी बात है कि जब किसी चीज़ को हम मेजर करते हैं या कैलकुलेट करते हैं तो कितने डिजिट्स को हम लिखते हैं, ये देखिए उसको एक्सप्रेस करने के लिए जो सही होता है, सही तरीका होता है, उन्हीं डिजिट्स को हम Significant Figures कहते हैं, जिसमें सर्टेन तो सारे ही होते हैं लेकिन एक अनसर्टेन डिजिट भी होता है, उसको हम काउंट करते हैं। और रूल तो बहुत ही आसान है, चार पांच तो रूल हैं। पहली भाई जितने भी नॉन जीरो होंगे वो तो Significant Figure में काउंट करेंगे ही। दो जीरोज आगे नॉन जीरो डिजिट्स के बीच में वो भी Significant Figure होंगे, ये भी कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन अगर कोई डेसिमल पॉइंट आ रहा है किसी नंबर में और वो एक से कम है तो उस पॉइंट, डेसिमल पॉइंट्स के पहले और बाद में, यानी कि उसके लेफ्ट और राइट में जो जीरोज होंगे ना वो Significant Figure में काउंट नहीं किए जाते हैं। हाँ, अगर ये देखिए कि डेसिमल पॉइंट है तो जो जीरो आते हैं बाद में जो जीरो आते हैं वो Significant Figure में काउंट किए जाते हैं। टेन की पावर वाले तो Significant Figure में काउंट करे ही नहीं जाते हैं। तो प्यारे बच्चों आपने देखा कि Significant Figures हम कैसे करते हैं, चार पांच नियम है, रटना नहीं है हमें इनको। अब हम इन्हें देखें, हमारी जो अर्थमेटिक ऑपरेशंस होते हैं जैसे एडिशन है, सब्ट्रैक्शन है या फिर मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन होते हैं, तो उसमें Significant Figures का अहम रोल होता है क्वेश्चंस को करने में। वो लगते सही हैं लेकिन सही होते नहीं हैं इन रूल्स के मुताबिक। उन्हें उन क्वेश्चंस को करते समय उन्हें हमें Significant Figures के रूल की कसौटी पर खरा उतरना ही चाहिए। तो चलिए देख लेते हैं एडिशन और सब्ट्रैक्शन में, और फिर हम देखेंगे मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन में किस तरह से हम Significant Figures को यूज करते हैं।
एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन, इसके कुछ क्वेश्चन समझ लीजिए। जैसे मान लो मैंने अभी एक बात कही थी आपको 1.32 और मान लो हम इसको कर लेते हैं 2.6, ऐड करना ज़रा इसको। जब हम इसे ऐड करेंगे तो ये 2 और ये 9 और ये 3, ये आंसर आता है। लेकिन ये आंसर सही नहीं है हमारे Significant Figures के नियम के आधार पर। एडिशन और सब्ट्रैक्शन करते समय हमें इस बात का ध्यान रखना है, डेसिमल पॉइंट जो है वो किस में कम है, डेसिमल पॉइंट जो है किसमें, इसमें देखो डेसिमल पॉइंट के बाद एक डिजिट है, इसमें कितने डिजिट हैं, दो डिजिट हैं। तो जो फाइनल हमारा रिजल्ट होगा ना उसमें जो कम है ना उसको महत्व देंगे, उतना ही जो है डेसिमल पॉइंट हम वहाँ रखेंगे। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, 3.9, क्योंकि इसमें दो डेसिमल पॉइंट्स तक है, इसमें एक है, तो कम कम कितना हुआ इसमें, तो ये वाला जो फाइनल आंसर है ये हमारा सही आंसर है। यानी कि रूल क्या बना अब यहाँ पर, इस रूल को अगर हम बात करें एडिशन और सब्ट्रैक्शन की, तो हम यही तो लिखेंगे कि final result must contain digit as in number having less least decimal digits. समझ गए होंगे मेरी बात भाई। ये तो दो हैं, दो से ज़्यादा भी अगर हम ऐड कर रहे हैं, मान लो यहाँ पर ये होता 2.367, इनको ऐड करते कोई बात नहीं, इसमें तो कितने डिजिट्स हैं, तीन हैं, इसमें कितने हैं, दो हैं, इसमें एक, तो फाइनल जो रिजल्ट आएगा उसमें सिर्फ हमें एक डेसिमल पॉइंट के बाद डिजिट रखना है, क्योंकि इसी में सबसे कम है, जो सबसे कम है ना उसको महत्व दिया जाता है, इंपॉर्टेंस दी जाती है। तो इसका ये आंसर हो गया सब्ट्रैक्शन में भी और एडिशन में भी ऐसे ही, बाकी कुछ नहीं। बाकी तो जैसे ऐड करते हैं आप लोग लोअर क्लासेस में जिस तरह से एडिशन करते हैं ना बिल्कुल वैसे ही कर लीजिए, बट उस रिजल्ट को राउंडेड ऑफ कर दीजिए, जो सबसे कम है ना उतने डेसिमल पॉइंट के बाद डिजिट रह जाए, ठीक है। ये तो हुआ हमारे एडिशन और सब्ट्रैक्शन के लिए। एक क्वेश्चन मैं आप और कर लेते हैं, जैसे सपोज कीजिए 5.678, दूसरा है हमारा 0.26 और एक है हमारे पास। तो प्यारे बच्चों अब इसका सही आंसर बताइए। देखिए पहले तो सिंप्लीफाई जैसे करते हैं एडिशन वैसे ही कर लीजिए, 8 थ्री वन नाइन, ये हो गया। लेकिन अब आप ये देखिए कि इसमें बेचारा सबसे कम डेसिमल पॉइंट के बाद डिजिट है, वो देख लीजिए बस। तो इसमें तो तीन है, एक दो तीन, इसमें दो है, इसमें एक है, सबसे कम तो इसमें है। अब हमें सिर्फ इसको राउंडेड ऑफ कर देना है, क्योंकि ये आंसर तो गलत है, सही आंसर तो सिर्फ ये होगा one point one, this is the right answer, क्योंकि ये राउंडेड ऑफ करेंगे फोर आएगा। अभी हम बताएंगे आपको कि राउंडेड ऑफ कैसे करते हैं, तो इस तरीके से आंसर। अब हम करते हैं मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के केस। मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन, फिर बच्चे इनमें देखिए क्या रूल्स हैं, इसका रूल क्या है, इसमें क्या होता है, यहाँ हम सिग्निफिकेंट, यहाँ तो क्या देखिए, या तो हम बात कर रहे थे कि भाई डिजिट में जो डेसिमल पॉइंट है उसके बाद कितने डिजिट्स हैं, जिस नंबर में सबसे कम डिजिट हैं उतने ही हम फाइनल रिजल्ट में रखेंगे, बाकी को हटा देंगे, राउंडेड ऑफ कर देंगे। यहाँ क्या है, यहाँ हम सिग्निफिकेंट फिगर को देखेंगे, कम सिग्निफिकेंट फिगर वाला नंबर है बस उतने हम जो है फाइनल रिजल्ट में रखेंगे, बाकियों को क्या कर देंगे, राउंडेड ऑफ। यानी कि रूल क्या बना यहाँ पर कि final result must retain significant figure as in original number number with least significant figure. ये देख, मैं एक उदाहरण देता हूँ, एक एग्जांपल लेते हैं, जिससे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। कैसे, जैसे सपोज कीजिए एक कोई नंबर है हमारे पास टू पॉइंट सेवन है, इसको हम मल्टीप्लाई करने जा रहे हैं। मान लो सपोज के लिए आप मल्टीप्लाई करके देख लीजिए, कोई भी नंबर एक ले लीजिए जिसको आप मल्टीप्लाई करना है उसे कर लीजिए। मान लो हम इसको कर रहे हैं थ्री पॉइंट टू सिक्स, इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, कोई भी डिजिट हो सकता है। जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए कितना हो जाएगा, zero point eight eight zero two, लगभग इतना आएगा। ये आ गया। अब इसका ये जो आंसर तो अगर आपने कर दिया तो ये तो है गलत। क्यों? देखिए इन दो को हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, दो नंबर को, इस नंबर में कम सिग्निफिकेंट फिगर क्या है? पहले मुझे ये बताओ इसमें सिग्निफिकेंट फिगर कितने हैं? टू पॉइंट सेवन में कितने हैं? इसमें तो आप कहोगे सर दो हैं, दो सिग्निफिकेंट फिगर हैं, ठीक है मान लिया। और इसमें, इसमें ये तो नहीं है एक दो तीन, इसमें तो सिग्निफिकेंट फिगर तीन है।
तीन। तो फिर हम फाइनल रिजल्ट में जो कम सिग्निफिकेंट फिगर वाला नंबर है ना, उसके कितने सिग्निफिकेंट फिगर है सिर्फ उतने रखेंगे। तो ये रिजल्ट, फाइनल रिजल्ट क्या हो जाएगा, एक्यूरेट रिजल्ट क्या हो जाएगा, 0.88। ये बाकी के दो जो दो हैं इनको हम राउंडेड ऑफ कर देंगे, तो this is the right answer. तो इस तरह से जब भी आपके चाहे आईआईटी में, चाहे नीट में, चाहे आपकी ग्यारहवीं क्लास के एग्जाम्स में कोई क्वेश्चन आ जाए, उनको आपको ऐसे करना है। Significant Figures का अहम रोल है। हमें ये समझ में आ गया है कि Significant Figures क्या होते हैं, एडिशन और सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन हम कैसे करते हैं। हम इसके तमाम दूसरे न्यूमेरिकल्स भी करेंगे। जब हम न्यूमेरिकल सेक्शन में जाएंगे, न्यूमेरिकल्स करेंगे, तो हम ये सारे जो भी एनसीईआरटी है के क्वेश्चंस हैं उनको, और साथ में जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में इन जनरल क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनको भी लेंगे। बस आज तो बस इतना ही है कि आप इन रूल्स को एक बार देख लें, थोड़ी सी प्रैक्टिस स्वयं कर लें, ताकि जब हम क्वेश्चंस करें तो आप जल्दी जल्दी उन क्वेश्चंस को कर पाएँ। और नेक्स्ट जो हमारा लेक्चर रहेगा वो राउंडेड ऑफ के ऊपर रहेगा। अभी ये अभी मैंने बताया ना कि इनको राउंड ऑफ कर देते हैं, राउंडेड ऑफ कर देते हैं, हटा देते हैं, ऐसे ही थोड़ी ना हटा देते हैं, इनके भी कुछ नियम होते हैं। तो हम कैसे राउंडेड ऑफ करते हैं, ये हमारा नेक्स्ट जो लेक्चर रहेगा हम उसमें बात करेंगे। लेकिन आपको तो जुड़े रहना है ना इन दोनों ही चैनल्स के साथ। इनको सब्सक्राइब कर लीजिए, बार बार एक ही बात कहते हैं, और लाइक और शेयर भी कर दीजिए अगर अच्छा लग रहा है तो, क्योंकि ये आप ही के हित में है, आप ही के लिए और अच्छे वीडियो बनाने में हमारी हेल्प करते हैं। तो प्यारे बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।